हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, आप सभी को ज्ञात है कि छात्रावास अधीक्षक का एग्ज़ाम आ गया है, दो महीने बाद आपका एग्ज़ाम होना है, तो ये दो महीने हमारे पास पर्याप्त समय है। अगर आपने तैयारी नहीं की है या आप कहीं से भी तैयारी नहीं कर पा रहे हैं तो ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बहुत अच्छा है दोस्तों, क्योंकि इसमें मैक्सिमम पार्ट जो है वो maths का और कंप्यूटर का, तो ये दोनों हम इसमें कवर करने का प्रयास करेंगे। और ये क्लासेस सभी के लिए, जैसा कि आपको ज्ञात है, फ्री क्लासेस रहेगी। इसमें हम दो तीन चीज़ यूज़ करने वाले हैं। जैसे आप एक दो क्लास देखेंगे आपको समझ में आ जाएगी क्या कि हम इसमें यूनिटरी मेथड का प्रयोग करेंगे, जहां पर ज़रूरत होगा कोई को फॉर्मूला रटना है तभी आप रटने का प्रयास करेंगे, अन्यथा इसमें हम लोगों ने मैक्सिमम फॉर्मूले स्किप करके जो ट्रेंडिंग मेथड है, जो प्रश्न है, उसी के अनुसार ही उत्तर देने का हम प्रयास करेंगे। ठीक है, तो ये बहुत ही अच्छी क्लास होने वाली है। पूरे एस डी यादव के जितने टाइप्स ऑफ क्वेश्चन हैं उन सभी को कवर करेंगे और ये जीरो से एडवांस लेवल तक हम क्वेश्चन इसमें देखेंगे। ठीक है, तो ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। चलिए, और यदि आपको इसका पीडीएफ और ये पूरा चाहिए तो ये आपको टेलीग्राम लिंक में मिलेगा। टेलीग्राम लिंक नीचे दिया हुआ है, WhatsApp link नीचे दिया हुआ है, तो उसे ज्वाइन करके आप जो है वो आ, सारे पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। चलिए ज्ञात करते हैं Percentage, प्रतिशतता। ये प्रतिशतता या Percentage होता क्या है, सबसे पहले तो ये देख लीजिए आप लोग। यहाँ पर हम बात करें प्रतिशत का मतलब क्या होता है, हर सौ में जो मान होता है, चाहे दस हो चाहे बीस हो, वही उसकी क्या कहलाती है, प्रतिशत कहलाती है। जैसे हम बात करें कि सौ सौ जो है वो क्या है, फल है, और इन सौ फलों में दस जो है वो किसके फल हैं, आम के फल हैं। तो हम कहेंगे कि यहाँ पर कितना प्रतिशत आम का फल है, तो दस प्रतिशत आम का फल है। ठीक है, दस प्रतिशत, प्रतिशत मतलब हर सौ में जो मान होता है, Percentage किसे कहते हैं, हर सौ में जो मान होता है उसी को ही प्रतिशतता कहा जाता है। अब मान लो मान लो कि यहाँ पर दो सौ है, ठीक है, अब इस 200 में 10 प्रतिशत आम है ऐसा कहा जाता है। ठीक, तो यहाँ पर ये 100 में 10 प्रतिशत मान कितना हो जाएगा, 10। हमने अभी देखा 100 में जो 10 का मान है वो क्या कहलाता है, प्रतिशत। और दूसरा 100, यहाँ पर 200 है, उसमें भी जो 10 का मान है वो क्या कहलाएगा, प्रतिशत कहलाएगा। तो यहाँ पर 200 में 10 प्रतिशत का मतलब कितना हो गया, 20 फल हो गए। ठीक है, तो इसे आप ध्यान रखेंगे, हर 100 में जो मान होगा वही उसका Percentage कहलाएगा। अब ये चाहे 200 में दे, चाहे 300 में दे, चाहे 400 में दे, चाहे कोई भी संख्या में दे, उसका जो मान हर 100 में, प्रतिशत मतलब हर 100 में वो होगा। इस बात को आप ध्यान रखेंगे, बहुत अच्छे से आपको समझना है।
ठीक, अब जैसे कि किसी चीज का आपको मान निकाले दिया जाए, जैसे ये पचास है, अब पचास पाँच सौ है, पाँच सौ का आपको बीस प्रतिशत ज्ञात करना है। कितना ज्ञात करना है? बीस प्रतिशत। तो जहां प्रतिशत लगा है उसको सीधा आप कैसे तोड़ देंगे, बीस बटे नीचे क्या कर देंगे, सौ कर देंगे। देखिए ये क्लास उनके लिए है दोस्तों जो कुछ भी नहीं जानते हैं, है ना, जो maths से थोड़ा सा परिचित नहीं है। मैं जानता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे से पढ़ रखा होगा, लेकिन हम बेसिक से ही शुरुआत करेंगे ताकि सभी बच्चों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक, तो यहाँ 20 प्रतिशत का मतलब हो गया 20 बटा सौ। तो ये इसको सीधा सीधा आप तोड़ दोगे 20 बटा सौ, और किसका निकालना है, 500 का। तो ये हम यहाँ पर काट देंगे और ये कितना आ जाएगा, बीस पंचे सौ। इसी प्रकार से इस मेथड को आप जानकारी में रखिएगा, तभी आप जो है वो बेस समझ जाएंगे। तो इमारत कितनी भी बड़ी हो आप खड़े कर सकते हैं। बेस ही क्लियर नहीं है तो कहाँ से इमारत, वो तो बनते ही गिर जाएगा। रटने का प्रयास करेंगे, गिरेंगे दोस्तों। ठीक, तो यहाँ पर ये हो गया दस प्रतिशत निकाल लिए हम, पाँच सौ का बीस प्रतिशत निकाल लिए। ठीक, तो इसी प्रकार से ही चीजों को आपको ध्यान में रखना है। मैं जैसे जैसे क्वेश्चन आगे बढ़ेगा नए नए तरीके आपको बताते जाऊंगा जो जनरल चीजों से रिलेट करके चलते हुए हम सीखेंगे। ठीक, देखिए, अच्छा आपको ये चार्ट को प्रिपेयर कर लेना है यूनिटरी मेथड के लिए। यूनिटरी मेथड के लिए ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों, ये चार्ट आपको याद रहनी चाहिए। ठीक है, एक बार में नहीं होगा, दो बार में नहीं होगा, क्योंकि ये केवल Percentage में यूज नहीं होगा, और भी 22 चैप्टरों में करीब 15 चैप्टर में इनसे जो है वो आपसे क्वेश्चन बहुत सरल होते चले जाएंगे। ठीक है, तो इस चार्ट को आप याद कर लीजिएगा। याद करने का मतलब इसका एक पैटर्न है, जैसे एक होता है वो पूरा सौ प्रतिशत होता है, आप सभी को पता है एक अपने आप में क्या होता है, सौ प्रतिशत। और वन बाई टू क्या होता है दोस्तों, ये होता है पचास प्रतिशत। वन बाई टू कितना परसेंट होगा, अब भाई Percentage कैसे निकालते हैं, ठीक है, जैसे हम एक का एक बटे दो का प्रतिशत में व्यक्त करने के लिए बोला जाए, कैसे व्यक्त करेंगे? Percentage के लिए हमेशा हम क्या करते हैं, सौ से मल्टीप्लाई करते हैं। भिन्न को प्रतिशत में व्यक्त करना है तो सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे पचास प्रतिशत आ जाएगा। किसी भी भिन्न को किसी भी भिन्न को प्रतिशत में व्यक्त करने के लिए उसको सौ से मल्टीप्लाई करेंगे, सौ उसमें गुणा करेंगे। अब ये पचास प्रतिशत है दोस्तों। अब इस प्रतिशत को भिन्न में व्यक्त करने के लिए क्या करेंगे, तो इसको सीधा बटे क्या कर देंगे, सौ कर देंगे, और ये कैंसिल होके क्या बन जाएगा, एक बटे दो। तो भिन्न को प्रतिशत में बदलना है तो सौ से मल्टीप्लाई, और प्रतिशत को भिन्न में बदलना है तो पचास जितना भी प्रतिशत दिया हुआ है उसको बटे सौ लिख दीजिए। ठीक, तो उसी प्रकार से याद रखिएगा। देखिए एक बटे तीन, आपने प्रश्न देखा होगा कि बहुत सारे प्रश्न आगे हम लिए हैं जिसमें Percentage निकालने इस रूप में बोला जाता है।
पॉइंट में दे दिया जाता है और हम उस वक्त फंस जाते हैं और उस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं, क्योंकि इसमें करते भी हैं तो पॉइंट में कैलकुलेशन बहुत स्ट्रांग हो जाता है, बहुत लेंदी हो जाता है, ठीक। तो यहाँ पर इसमें अब याद रखेंगे कि किसी भी का तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट निकालने कहा जा रहा है तो सीधा उसका एक बटा तीन कर दीजिए, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैं लूँ तीन हजार छः सौ निन्यानवे, अब इसका मैंने कहा कि आपको छियासठ दशमलव छः छः प्रतिशत निकालना है, ठीक है। कितना? छियासठ दशमलव छः छः प्रतिशत निकालना है। अब इसको आप अगर भिन्न में परिवर्तित करके बटे सौ करके निकालेंगे, बहुत ही लंबा प्रोसेस होगा, है ना। यहाँ पर यदि आप ऐसा किए three six nine nine into six six point six six upon hundred, तो यहाँ पर काटते फिरते बहुत लेंदी प्रोसेस हो जाता है, ठीक। तो इसी को ही हम कैसे निकालेंगे, three six nine nine into इसके जगह में हम क्या रख देंगे, two by three, two by three. अब ये थ्री से कितना आसान हो गया, तीन एकम तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, और इसको मल्टीप्लाई कर दो तो ये जो है वो आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो इसीलिए इसको याद करना बहुत जरूरी, क्योंकि आपके छोटे से क्वेश्चन दिया रहता है, इसमें इसमें से Percentage निकालने को कहा जाता है, तो इसको ध्यान रखेंगे, ठीक। जहां भी six six point six six दिया है वहां टू बाई थ्री रखना है। वैसे ट्वेंटी फाइव परसेंट के लिए वन बाई फोर्थ होता है और थ्री बाई फोर्थ होता है सेवेंटी फाइव परसेंट, तो इनको याद रखेंगे। वन बाई फाइव के लिए ट्वेंटी परसेंट आप जानते हैं, टू बाई फाइव के लिए फोर्टी परसेंट है ना, टू बाई फाइव, अब भाई ये टू बाई फाइव है, इसको आपको परसेंट में बदलना है, फाइव है तो पाँच एकम पाँच दूनी दस और कितना आ गया चालीस प्रतिशत। इस प्रकार से आपको याद रखना है। थ्री बाई फाइव होता है sixty percent, four by five होता है eighty percent, one by six, ये ये इंपॉर्टेंट आंकड़े हैं दोस्तों, one by six sixteen point six six, five by six eighty three point three three, one by seven fourteen point two eight, two by seven twenty eight point five six, three by seven forty two point eight four percent. देखिए ये मैं नहीं कहता कि एक बार में आप पूरा रट डालेंगे, है ना, एक बार में रट डालेंगे ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, लेकिन हाँ अगर आप एक दो बार इसको चार्ट में देखेंगे दोस्तों तो ये पूरी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी, है ना। एक दो बार चार्ट में इसको देखिएगा तो पूरी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और कोई भी दिक्कत आपको जो है वो नहीं होने वाला है। तो इस चार्ट को आप आराम से करिएगा, बना लीजिएगा, अगर इसका पीडीएफ चाहिए रहेगा तो आपको मिल जाएगा, ठीक। Four by seven fifty seven point one four होगा, ठीक। तो इसी प्रकार से आप चीज़ों को ध्यान में रखेंगे, ठीक। ऐसे ही ये देख लीजिए आप लोग, जैसे ये बना हुआ है वन बाई एट का twelve point five zero, three by eight का thirty seven point five zero, five by eight का sixty two point five zero और सेवन पॉइंट एट का एटी सेवन पॉइंट फाइव जीरो होगा, ठीक है। तो इसको ध्यान रखेंगे, क्लियर है।
अब देखिए वन बाई नाइन में वन वन का सीरीज चलेगा, one one point one one का, ठीक। और टू बाई कर देंगे तो टू मल्टीप्लाई हो जाएगा, two two point two two हो जाएगा। फोर बाई नाइन में four multiply, three by nine में थ्री मल्टीप्लाई। तो इसका थोड़ा सा आप सीक्वेंस भी याद रखोगे, जैसे वन बाई एट में ट्वेल्व पॉइंट फाइव जीरो बढ़ा और ये इसमें मल्टीप्लाई होते चले जाएगा, टू बाई थ्री में ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। वैसे ही ये बढ़ते हुए चले जाएगा दोस्तों, तो इसको आप याद रखेंगे, ठीक। वैसे ही टेन में देखें वन बाई इलेवन का nine point zero nine percent और ये टू बाई इलेवन का एटीन पॉइंट, ये टू मल्टीप्लाई हो गया एटीन पॉइंट वन एट, वहाँ पर थ्री मल्टीप्लाई हो गया, तीन नियम सत्ताईस दशमलव सात सात। तो ये सीक्वेंस को भी थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे तो भी आपसे सारे प्रश्न बनेंगे, ठीक। तो ये दोनों चार्ट दोस्तों, ये और ये आपको बहुत ढंग से प्रिपेयर करना है, सामने लगा लीजिए, क्योंकि आने वाले बहुत सारे प्रश्नों में ये चीज़ें यूज होने वाली है। क्लियर है? चलिए अब इससे संबंधित प्रश्नों पर चलते हैं। देखिए अब यहाँ पर 200 का 10 प्रतिशत निकालना है, बहुत इजी है। 200 का 10 प्रतिशत यदि निकालना है तो इसमें तो पेन चलाने की आवश्यकता ही नहीं पड़नी चाहिए। ये सीधा सीधा क्या हो गया, कट गया और 200, सॉरी एक जीरो बचा है, 200 का 10 प्रतिशत कितना हो गया, 20 हो गया, ठीक है। अब देखिए मैंने अभी ट्रेडिशन मेथड में बताया कि 100 का 10 प्रतिशत मतलब कितना, 10, और फिर दूसरा 100 है उसका 10 प्रतिशत तो इसका भी कितना हो जाएगा, 10, तो दोनों मिलकर कितना, 20। मैं जानता हूं ये प्रश्न नहीं पूछा जाता, लेकिन इन्हीं प्रश्नों से स्ट्रॉन्ग प्रश्न बनेंगे, ये भी याद रखिएगा। अब ये देखिए 200 का 100 परसेंट वो अपने आप में ही पूरा हो जाता है। 200 का 100 परसेंट कितना हो गया, तो देखिए दोस्तों पहले तो आप निकाल लीजिए 200 का 100 प्रतिशत कितना होगा, तो ये अपना आप होगा। 200 का 100 प्रतिशत क्या होगा, 200 ही होगा, ठीक है। 200 का 100 प्रतिशत दो सौ, दो सौ का 200 प्रतिशत कितना होगा, तो 400 होगा दोस्तों। यहाँ पर 200 का 200 प्रतिशत उसका डबल हो जाएगा, 400 होगा। याद रखिएगा इसका डबल होगा। 100 प्रतिशत मतलब 200, 200 प्रतिशत मतलब 400, 300 प्रतिशत मतलब 600, तिगुना हो जाएगा, ठीक। इस प्रकार से ये बढ़ता है, आगे आप प्रश्नों में देखेंगे, ठीक। नेक्स्ट चलें, देखिए 200 का 117 प्रतिशत निकालना है, बिल्कुल बहुत इजी है, आप सीधा सीधा कर दीजिए 200 का 117 बटे सौ और ये कट गया और इसको डबल कर देंगे तो आ जाएगा 14 और हासिल आई एक, दो सत्ते चौदह, हासिल एक, दो एकम दो और एक यहाँ पर तीन हो गया और दो एकम दो हो गया, तो ये कितना आ गया दो सौ चौंतीस आ गया, ठीक। या आप निकाल सकते हैं इसका सौ प्रतिशत कितना होता है, तो इसका सौ प्रतिशत होता है दो सौ, दस प्रतिशत कितना होगा इसका बीस, और सात प्रतिशत कितना होगा चौदह। तो इससे भी आप निकाल सकते हैं, इस प्रकार से भी आप कर सकते हैं। जहां पर प्रश्नों में जरूरत पड़ेगा शॉर्टकट विधि से तो शॉर्टकट विधि से, लॉन्ग विधि से तो लॉन्ग, दोनों विधियों से हम करने का प्रयास करेंगे, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी सेम है दोस्तों, आप क्या कर सकते हैं, 200 का 95 बाई हंड्रेड कर लीजिए और इसको डबल कर लीजिए, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दो पंचे दस हो गया, एक बचा, नौ दुनिया अट्ठारह और एक उन्नीस, वन नाइन्टी। यहाँ पर आप कर सकते हैं सौ प्रतिशत निकाल लीजिए दो सौ। अब यहाँ पर आप इसको इस प्रकार से भी कर सकते हैं, माइनस फाइव परसेंट, ठीक है, सौ माइनस फाइव परसेंट, तो ये पाँच दूनी दस को इसमें घटा दीजिए, कितना आएगा वन नाइन्टी। मैंने बताया इसका जरूरत पड़ेगा वहां पर इस मेथड में, और इस मेथड का जरूरत पड़ेगा वहां पर इस मेथड में हम सॉल्व करते चलेंगे, ठीक। ये देखिए 393 का आपको निकालना है sixty point, sixty six point six six percent, ठीक है, थ्री नाइन थ्री। अब ये आपको याद रहना चाहिए दोस्तों, थ्री नाइन थ्री का sixty point six six percent कितना होता है, अभी हम लोगों ने देखा था कितना होगा, two by three. Sixty six point six six को क्या लिख सकते हैं हम, टू बाई थ्री। अब यहाँ से आपको काटना बहुत आसान हो गया, तीन एकम तीन, तीन तिया नौ, तीन एकम तीन, और इंटू टू मल्टीप्लाई कर दोगे तो दो एकम दो, दो तिया छः और दो एकम दो, सॉरी दो एकम दो। ये मेथड इसलिए बता रहा हूं ताकि आप इसको समझ जाएं और चीज़ों को करते हुए चलेंगे, ठीक, तभी आपको समझ में आएगा। यहाँ पर देखिए three five one four, three five one four का forty two point eight, four निकालना है, ठीक है। अब यहाँ पर आप इस मेथड से चलेंगे तो आपको दोस्तों बहुत लेंदी हो जाएगा। कैसे देखिए, into forty two point eight four upon hundred करके काटा फीटा करेंगे, टाइम वेस्ट लगेगा। उसी को ही हम अगर जानते हैं कि 42.84 को हम थ्री बाई सेवन लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, एट फोर किसका मान है, थ्री बाई सेवन का। तो अब आप इसको आराम से बना सकते हैं। देखिए थ्री फाइव वन फोर इंटू आप क्या कर दीजिए, थ्री बाई सेवन का मान निकाल लीजिए। अब काटिए तो सात एकम सात, यहाँ पर एक हो जाएगा, सात पंचे पैंतीस और ये ज़ीरो और सात दूनी चौदह। अब इसको मल्टीप्लाई कर दो तो तीन दूनी छः, तीन शून्य शून्य और तीन पंचे पंद्रह, तो ये एक हज़ार पाँच सौ छः। ये केवल प्रैक्टिस क्वेश्चन है ताकि आगे आप अच्छे से कर पाएँ। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हम निकालेंगे आठ हजार पाँच सौ पचासी हज़ार छः सौ सोलह, ये पचासी हज़ार छः सौ सोलह। अब दिया है thirty seven point five zero. अब इस thirty point five five zero का मान होता है तीन बटे आठ, आपको ध्यान रहना चाहिए। अब ये आराम से कट जाएगा, देखिए आठ एकम आठ, आठ सती छप्पन, सॉरी ये ये आठ एकम आठ होगा और ज़ीरो आएगा बीच में, ठीक है, और उस छः जुड़ेगा तो आठ ही सती छप्पन और फिर ज़ीरो और आठ दूनी सोलह, तो ये इसका मान और इसमें मल्टीप्लाई थ्री कर दीजिए, आ जाएगा। ये केवल प्रैक्टिस क्वेश्चन है दोस्तों, आपको करने हैं, ठीक, बिल्कुल। इसमें आप जोड़ लीजिए तीन दूनी छः, तीन शून्य शून्य, तीन सत्ते चौदह, एक, तीन शून्य शून्य और चौदह, तीन और एक चार, तीन शून्य शून्य, एक बचा है, एक का यहाँ पर एक हो जाएगा और तीन एकम तीन, सॉरी तीन सत्ते इक्कीस दोस्तों, यहाँ पर दो बचेगा, ये थोड़ा सा इसको सुधार लीजिएगा, यहाँ पर कर देते हैं one zero seven zero two, multiply आप करते रहिए, इसमें कोई इशू नहीं है। तीन दूनी छः, तीन शून्य शून्य, तीन सत्ते इक्कीस का एक, हासिल दो, तीन शून्य शून्य, दो का दो और एक का तीन एकम तीन, यहाँ पर तीन हो गया, ठीक। तो इस प्रकार से आप ध्यान रखेंगे और इस क्वेश्चन को आप बनाएंगे, ठीक, इस प्रकार के क्वेश्चन को आप बनाइएगा। मैंने बहुत सारे क्वेश्चन बना दिए हैं और उसको जो है वो आप बनाएंगे, ठीक। चलिए नेक्स्ट, यदि चौदह सौ का एक्स प्रतिशत दिया हुआ है, इस प्रकार के ये अब थोड़े से हम वार्म अप क्वेश्चन है, इसके बाद सीधा हम अच्छे प्रश्नों पर आएंगे। इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों चौदह सौ का एक्स प्रतिशत, एक्स प्रतिशत मतलब एक्स बटा सौ इंटू सॉरी ये बराबर है कितने के, एक सौ उन्नीस के। तो यहाँ पर सीधा ये डबल जीरो से डबल जीरो कट रहा है और x is equal to चौदह इस तरफ आ जाएगा तो ये नीचे आ जाएगा दोस्तों। और यहाँ पर चौदह में देखें तो चौदह अट्ठे हो गया एक सौ बारह, ठीक है, एक सौ बारह में बचा सात, है ना, पॉइंट लगा देंगे सेवेंटी और चौदह पंचे सत्तर, तो x बराबर है किसके, एट पॉइंट फाइव के। इसको आप सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा। बहुत इजी प्रश्न है, हालांकि आया हुआ प्रश्न है, परंतु अब जो है स्टैंडर्ड बढ़ गया है तो इस प्रकार के प्रश्न नहीं आते हैं, ठीक, और आते हैं तो अच्छे लेवल के आते हैं, जैसा हम लोगों ने वो चार्ट में देखा है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये सिंपल प्रश्न है, इसको सिर्फ आपको बनाना इसलिए है ताकि आपका प्रैक्टिस हो जाए, मैं सही बता रहा हूँ। बाकी बहुत फिर अच्छे लेवल में प्रश्न, कमी बेसी, आय, खर्च वगैरह के जो प्रश्न आएंगे ना, उसको आपका उसमें से प्रश्न आजकल पूछे जा रहे हैं। तो यहाँ पर बहुत सिंपल है, वार्म अप क्वेश्चन है। देखिए पंद्रह सौ का पैंतालीस प्रतिशत निकालना है और प्रतिशत मतलब मैंने बताया कि पैंतालीस बटे क्या कर दीजिए, सीधा सीधा सौ कर दीजिए।
प्लस दिया हुआ है सत्रह सौ का, सत्रह सौ का हमको क्या करना है, पैंतीस प्रतिशत निकालना है, बिल्कुल निकाल लेते हैं। और उसके बाद दिया है थ्री वन सेवन फाइव का ये प्रतिशत क्या होगा, क्वेश्चन मार्क है, तो अपन x मान लेते हैं, x वाई इसको क्या कर लीजिए हंड्रेड। अब यहाँ पर डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, यहाँ पर भी डबल जीरो से डबल जीरो कट गया। अब पंद्रह को मल्टीप्लाई कर रहे हो तो पंद्रह पंचे पचहत्तर का हो गया फाइव, हासिल सेवन, पंद्रह चौक साठ और सात सड़सठ, सिक्सटी सेवन, ठीक। यहाँ पर देखिए प्लस लगा दीजिए, सत्रह, ये सत्रह पंचे पचासी, पचासी का हो गया पाँच, हासिल एट, और सत्रह तिया इक्यावन और आठ हो गया फिफ्टी नाइन, उनसठ, ठीक है। यहाँ पर क्या बचा, पच्चीस से कट जाएगा ये, पच्चीस चौक सौ, और यहाँ पर पच्चीस एकम पच्चीस बचा छः, सड़सठ, पच्चीस दूनी पचास, बचा सत्रह एक सौ पचहत्तर, और पच्चीस सत्ते हो गया एक सौ पचहत्तर। आप काट के देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो बचा दोस्तों वो बचा है one two seven upon four x. अब ये इधर आ जाएगा और ये दोनों को जोड़ दीजिए, तो ये दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो गया जीरो, पाँच पाँच दस का शून्य हासिल एक, दस और सात सत्रह का सात हासिल एक, छः पाँच ग्यारह और एक बारह, ठीक। अब ये इधर आ जाएगा तो ये नीचे में आ जाएगा दोस्तों, नीचे में आ जाएगा वन ट्वेंटी सेवन और ये ऊपर आ जाएगा four is equal to x का मान। तो ये कट गया कितने बार में, एक बार में, और दस चौक चालीस, तो x का वैल्यू यहाँ पर कितना आ गया, फोर्टी आ गया। x का वैल्यू कितना, फोर्टी। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। आया हुआ प्रश्न है, परंतु इस प्रकार से प्रश्न बहुत कम पूछे जाते हैं। आपको कैलकुलेशन की दृष्टि से आप आगे वाले प्रश्नों को अच्छा से बना सके, इसलिए इस प्रकार के क्वेश्चन दो चार सॉल्व कर लीजिएगा, नहीं तो कैलकुलेशन में मिस्टेक होता है। नए बच्चे बहुत अच्छे से कर पाएंगे, जो आर्ट्स बैकग्राउंड वाले हैं वे विशेष रूप से ध्यान रखिए। सेम क्वेश्चन है, बहुत इजी है। देखिए ये बहुत इजी प्रश्न है। जैसे 360 का हमको परसेंट ज्ञात करना है, कितना प्रतिशत क्या होगा, ये 129.6। पॉइंट देख के घबराना नहीं है। यहाँ एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, ठीक। अब यहाँ पर हम दस को इधर पक्षांतर कर देते हैं, दस को, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई टेन हो जाएगा, है ना, यहाँ पर मल्टीप्लाई टेन हो जाएगा। तो यहाँ पर thirty six x is equal to one two nine, अब टेन को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा सिक्स। अब यहाँ पर x is equal to, आप बहुत धैर्य रखेंगे दोस्तों, आगे प्रश्न एक लाइन में सॉल्व होगा, ये प्रोसेस इसलिए है ताकि आप समझ पाएं। तो यहाँ पर one two nine six is equal to thirty six, अब इसको काट दीजिए तो बारह तिया छत्तीस, बारह एकम बारह, शून्य, बारह अट्ठे छियानवे, तो ये तीन तिया नौ और एक बचा अट्ठारह, तीन छक्के अट्ठारह, ये, ये हमारा क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स आंसर हो जाएगा। ठीक, मेरे ख्याल से आप सभी लोगों को समझ में आ रहा है। सेम प्रश्न है, इसे आप सॉल्व कीजिएगा, एकदम क्लियर है। यहाँ पर दोस्तों देखिए क्या निकालना है, पचास का 860 प्रतिशत मतलब नीचे 100 लगा दो, प्लस 860 का 50 प्रतिशत मतलब नीचे 100 लगा दो। ठीक, अब यहाँ पर देखेंगे तो एक ज़ीरो कैंसिल हुआ इससे, एक ज़ीरो कैंसिल हुआ इससे, यहाँ पर भी ये दोनों ज़ीरो कैंसिल हो जाएंगे नीचे दोनों ज़ीरो से। अब इसको मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लो तो छः पंचे तीस हो गया, यहाँ पर हासिल तीन, आठ पंचे चालीस और तीन तिरालीस, कितना आ गया चार सौ तीस। यहाँ भी भी एटी सिक्स इंटू फाइव है तो यहाँ भी कितना आएगा चार सौ तीस, और जोड़ों को जोड़ दोगे तो आएगा दोस्तों आठ सौ साठ, और यही हमारा क्या है आंसर है। बहुत इजी प्रश्न है, बहुत इजी प्रश्न है और बहुत आराम से बन जाएंगे। ठीक, तो ये था दोस्तों वार्म अप क्वेश्चन, ये कर लीजिए। कल से जो सेकंड क्लास होगी वो बहुत स्पेशल, जो एस डी यादव का फर्स्ट चैप्टर है, कमी पर आधारित जो प्रश्न है, अधिकता पर जो आधारित प्रश्न है, हम उन प्रकारों पर बहुत अच्छे से चर्चा करेंगे। ठीक, तो आशा करता हूँ क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे लगे होंगे और ये वार्म अप क्वेश्चन थे। और चार्ट को एक बार प्रिपेयर कर लीजिए, फिर फिर कल शाम को हम मिलते हैं। ठीक है, और ये डेली दोस्तों रात को आठ बजे क्लासेस अपलोड होगी, तो ये टाइम आप याद रख लीजिएगा, डेली कितने बजे, eight P M, eight P M को। ठीक, थैंक यू.